TaxTune dot in में आपका स्वागत है। मैं हूँ सी साहिल राखेचा और हम आज बात करने वाले हैं कुछ ऐसी चीज़ें जो सरकार को करना चाहिए अपने GST portal पे और थोड़ा सा लीगली ला, लीगली notification लाके जिससे टैक्स पेयर को काफ़ी सहूलियत हो सकती है। आप जानते हैं GST को चार साल हो चुके हैं और उसके बाद भी बहुत सारी दिक्कतें आज भी बनी हुई है। ये बधाई योग्य है कि सरकार ने GST को बखूबी संभाला है, फिर भी जो कमी है वो हमें बताना चाहिए ताकि सरकार इसे और इम्प्रूव करे। तो ऐसी पांच कमियां हैं जिसमें मैं डिस्कस करना चाहता हूं जो अधिकतर टैक्स पेयर को दिक्कत दे रही है। पहली बात तो ये कि मैं ये चाहता हूं कि इन चार साल में जो टेक्निकल मिस्टेक्स हुई है लोगों के द्वारा, और वो होगी ही, नया लॉ था, फ्रिक्वेंट चेंज हुए हैं फॉर्म, notification और सर्कुलर और clarification रोज़ ही आते थे। GST network portal कभी चलता था कभी नहीं चलता था। साथ ही साथ लोगों की initial lack of legal understanding हुई है, तो जो मिस्टेक्स हुई है, जो प्रोसीजर एरर हुई है, जहाँ पे टैक्स चोरी नहीं हुआ है, टैक्स इवेजन नहीं हुआ है, बट रिटर्न भरते टाइम या कोई दूसरा फॉर्म भरते टाइम कुछ गलती हो गई है, तो सरकार को वो condoned करना चाहिए। हम ये देख रहे हैं कि notices धड़ल्ले से निकल रहे हैं और सिस्टम निकाल रहा है notices बिना समझे बुझे, बिना एप्लीकेशन ऑफ माइंड लगाए हुए बस notices निकाल ही रहा है। इससे होगा ये कि डिपार्टमेंट और व्यापारी दोनों का टाइम बहुत ज़्यादा ज़ाया होएगा और सरकार के पास कोई एडिशनल रेवेन्यू नहीं आएगी क्योंकि टैक्स की चोरी इन केसेस में हुई नहीं है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ फॉर्म गलत भर दिया है, यानी कि फॉर्म में टैक्स फ्री sales नहीं दिखाई है या फिर गलत आईटीसी का गलत कॉलम में क्लेम कर लिया है। इस कारण से जहाँ टैक्स इवेजन नहीं हुआ है वहाँ पे सरकार को एक कलेक्टिव clarification लाना चाहिए, जिससे जिससे न तो डिपार्टमेंट का टाइम वेस्ट हो न लोगों का टाइम वेस्ट हो और आ, सरकार को चार साल की ये मिस्टेक्स को condoned करना चाहिए। दूसरा पॉइंट मैं बात करना चाह रहा हूँ वो ये करना चाह रहा हूँ कि आपने टैक्स पेमेंट और tax details G S T R three B दोनों को लिंक कर रखा है, यानी कि चालान से हम टैक्स भरते हैं लेकिन एडजस्ट होता है G S T R three B के द्वारा। साथ ही साथ जब तक आप पूरा टैक्स नहीं भरते हो तब तक लेट फीस लगती जाती है G S T R three B में। कहने का मतलब ये है कि अगर इन दोनों चीज़ों को डीलिंग कर दिया जाए, यानी पेमेंट ऑफ टैक्स और information provision by G S T R three B अगर डीलिंग कर दिया जाए तो लोगों को राहत मिलेगी। एक तो interest मीटर तभी बंद हो जाएगा जैसे ही चालान डिपॉजिट हो गया तो डीलर को राहत मिलेगी। साथ ही साथ जो रिटर्न फाइल करने की लेट फीस होती है जो कि हैवी हो जाती है वो भी आ, कम वो भी कम बर्डन हो जाएगा कि अगर आ, लोग जो हैं टाइम पे रिटर्न फाइल कर देंगे तो लेट फी का बर्डन नहीं होगा, भले ही से टैक्स वो पहले या बाद में कभी भी अदा कर दे, उसका अलग कैलकुलेशन होना चाहिए। तो ये वाली चीज़ बहुत ही न्याय संगत है जो सरकार को तुरंत इम्प्लीमेंट करना चाहिए।
एक चार दो हज़ार इक्कीस को e-invoice जो है वो पचास करोड़ से ऊपर वाले डीलर पर भी इम्प्लीमेंट हो गया। हालांकि चूंकि कोविड का टाइम था और लोग जो थे वो बहुत काफ़ी परेशान थे, तो उस समय ईआरपी सिस्टम जो था लोगों का वो प्रॉपरली बन नहीं पाया। अकाउंटिंग सिस्टम बोल लीजिए, ईआरपी सिस्टम बोल लीजिए, जिससे सेल इनवॉइसिंग करती हो, तो e-invoice वाला जो प्रोसीजर था वो प्रॉपरली इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। सरकार को चाहिए कि e-invoice को फर्दर वो condoned करे या अगर गलती हो गई है तो उसे माफ़ करे। ये तीसरा पॉइंट था। चौथा पॉइंट मैं बात कर रहा हूँ वो आ, आ, जो हम चार साल से जूझ रहे हैं, बहुत सारी हम रिपोर्ट्स निकालते हैं gst portal से। हमारे पास सेल बिल जो आता है वो ट्रेड नेम से आता है, लेकिन जो रिपोर्ट्स आती है वो अधिकतर रिपोर्ट्स जो है प्रोप्राइटर का नेम ही बताती है। इससे कन्फ्यूजन बहुत हो जाता है और कारण ये है कि हम सेल बिल में कुछ और दूसरा नाम दे रहे हैं और प्रोप्राइटर का नेम जो आ रहा है वो पेन बेसिस पे gst portal पे अलग दिख रहा है। बिजनेस वर्ल्ड की जो प्रैक्टिसेस है उन्हें सरकार को समझना चाहिए और उस बेसिस पे उन्हें जो है कि जो अपनी रिपोर्ट्स है उसमें भी ट्रेड नेम दिखाना चाहिए ताकि लोगों को सहूलियत हो पाए। और आखिरी चीज़ मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि बहुत सारी एमनेस्टी स्कीम निकाली है सरकार ने, जिन्होंने लेट रिटर्न फाइल किया है तो लोगों ने, सरकार ने उनका वेव ऑफ किया है। बट जिन लोगों ने लेट फ़ी और हैवी late fee भर के रिटर्न टाइम से भरने की कोशिश की है या जल्द से जल्द भरने की कोशिश की है, उन लोगों का भी late fee रिफंड करना चाहिए। इससे क्या होता है, law-abiding citizens जो रहते हैं उनके मन में ये नहीं रहता है कि सरकार उनका ध्यान नहीं दे रही है, सिर्फ उनका ही ध्यान दे रही है जिन्होंने गलती की है। तो ऑनेस्ट टैक्स पेयर को हरास नहीं करना चाहिए, उन्हें अनईक्वल ट्रीटमेंट नहीं देना चाहिए, तो उनकी late fee का रिफंड कर देना चाहिए। सरकार को टैक्स से मतलब होना चाहिए, late fee का मतलब नहीं होना चाहिए। तो ये पांच पॉइंट्स अगर सरकार इम्प्लीमेंट करेगी तो लोगों को काफ़ी सुविधा होगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो काइंडली आप लाइक करें, शेयर कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप इस टाइप की जानकारी रेगुलरली जानना चाहते हैं तो मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन बजा के आपको इमीडिएट अपडेट्स मिल जाएंगे। Thank you.